नमस्कार साथियों, मैं विकास अवस्थी और आप देख रहे हैं Property Samadhaan. साथियों, मैं फिर से एक बार हाजिर हो गया हूं RPS zero eight Yamuna scheme की अपडेट लेकर। जी हां साथियों, ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने फॉर्म भरते समय कुछ ना कुछ गलतियां करी हैं, उनको सुधारने का मौका नहीं मिला है, तो ये एक वीडियो उन्हीं के लिए है। अब आप लोगों को अपने फॉर्म की गलतियों को सुधारने का अवसर yamuna authority प्रदान करेगी। और साथियों, ड्रॉ कब होगा, किस माध्यम से होगा, का किस जगह पे होगा, वो सारी चीजें इसी वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो साथियों, yamuna authority की तरफ से जो आज की अपडेट है वो ये है कि यमुना प्राधिकरण आवासीय भूखंड योजना के आवेदकों की सूची इसी माह अपने पोर्टल पे अपलोड करेगी। जो जितने लोगों ने एप्लीकेशन भरे हैं, किसी के अभी फॉर्म रिजेक्ट नहीं होंगे, सभी की सूची बना के बस ये वेरिफिकेशन हो रही है कि जो फॉर्म आपने भरा है, आपने पेमेंट करी है, वो सीरियल नंबर चेक किया जा रहा है आपके पेमेंट का, और उसके बाद वो सूची अपनी साइट पे ये yamuna authority अपलोड करेगी। तो उसके साथ आवेदकों को अपने आवेदन की कमियों को दूर करने का मौका दिया जाएगा। अंतिम सूची में शामिल सभी आवेदकों को 10 अक्टूबर तक होने वाले ड्रॉ में शामिल होने का मौका मिलेगा। प्राधिकरण ने 5 जुलाई को 361 भूखंडों के लिए योजना निकाली थी। योजना में 23 अगस्त तक आवेदन करने का मौका दिया गया था। योजना में दो लाख दो हजार आठ सौ बाईस आवेदक मिले हैं। इनकी जांच का काम जारी है। जैसा कि मैंने बताया कि इनकी जांच पड़ताल हो रही है कि एक से अधिक एक ही सेगमेंट में किसी ने फॉर्म तो नहीं भरे हैं, तो उनके फॉर्म रिजेक्ट हो जाएंगे। सपोज that अगर 120 मीटर का फॉर्म आपने भरा है, मतलब कई लोग ऐसे हैं कि एक ही साइज के अपने नाम से ही कई सारे फॉर्म भर दिए हैं कि अलग-अलग जो है ना, तो वो आवेदक जो हैं उनके फॉर्म एक को छोड़ के सभी को कैंसिलेशन में डाल दिया जाएगा। तो उसके साथ पंजीकरण की राशि का मिलान किया जा रहा है। यह भी जांच की जा रही है कि भूखंड की एक श्रेणी में एक से अधिक आवेदक ना किए हों, आवेदन ना किए हों। अगर एक से अधिक आवेदन मिले तो केवल एक ही आवेदन को छोड़कर अन्य सभी को रद्द कर दिया जाएगा। जांच के बाद yeida इसी माह आवेदकों की सूची को अपने पोर्टल पर जारी करेगा। आवेदकों को आवेदन पत्र की कमियों को दूर करने का मौका दिया जाएगा। फिर प्राधिकरण आवेदनों की अंतिम रूप से जांच कर सूची जारी करेगा। पहले तो आपको एक मौका प्रदान किया जाएगा अथॉरिटी की तरफ से कि जो आपने कमियां करी हैं, जो त्रुटियां हुई हैं एप्लीकेशन भरने में, उसको सुधारने का मौका आपको मिलेगा। और ये काम आप अपने आप ही आपको करना है। जो लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको मिला है यमुना प्राधिकरण की तरफ से, वो साइट पे जाके, अभी साइट नहीं चल रही है, लेकिन जैसे ही ये सूची अपलोड होगी तो साइट ये फिर से चालू करेंगे।
आप अपनी लॉगिन आईडी पासवर्ड संभाल कर रखिए, उसी से लॉगिन करके आप अपने जो फॉर्म में कमियां हैं उसको जो है फिर से सही कर पाएंगे। तो उसके बाद जो है फिर प्राधिकरण आवेदन आवेदनों की अंतिम रूप से जांच कर सूची जारी करेगा। आवेदकों की अधिक संख्या को देखते हुए ड्रॉ कराने की चुनौती भी प्राधिकरण के सामने है। प्राधिकरण मैनुअल आधार पर लॉटरी निकालकर भूखंड का आवंटन करता है। पारदर्शी ड्रम में आवेदकों के नाम की पर्ची डालकर स्कूल के बच्चों से उसे निकलवाता निकलवाया जाता है। लेकिन जिस श्रेणी में आवेदक अधिक आए हैं उस उसे पर्ची तैयार करने में और भार के अनुरूप ड्रम तैयार करने की जरूरत पड़ सकती है। प्राधिकरण अधिकारियों का कहना है कि 10 अक्टूबर को योजना का ड्रॉ निकाला जाएगा। इससे पहले ड्रॉ के लिए पात्र आवेदकों की सूची जारी कर दी जाएगी। ड्रॉ निकलने से पहले जिन जिनको वहां पे पार्टिसिपेट किया जा रहा है, जिनकी जिनका एप्लीकेशन सबमिट किया जा रहा है, कंसीडर किया जा रहा है, उनकी सूची जारी करके साइट पे अपलोड कर दी जाएगी कि ये ये जो एप्लीकेंट है ये भाग ले रहे हैं। तो जो इसका ड्रॉ होगा ये greater noida में होगा। समय स्थान मैं आपको बताऊंगा। तो साथियों, इस ड्रॉ का जो है अगर लाइव कास्ट आपको देखना है हमारे चैनल पे ही, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को लाइक करें, सपोर्ट करें, शेयर करें, ताकि हम एक हर एक इंफॉर्मेशन आपको जल्दी प्रदान कर सकें, हर एक अपडेट आप तक पहुंचा सकें। तो साथियों, इस स्कीम से रिलेटेड जो भी क्वेरी क्वेश्चन होगा वो मैं आपको अपने नंबर पे कॉल करने के बाद मैं सॉर्ट आउट करूंगा। हमारा नंबर है triple nine triple nine two double zero six. इस स्कीम से रिलेटेड जो भी अपडेट मिलती रहेगी मैं आप लोगों तक पहुंचाता रहूंगा। तो साथियों, मैं मिलता हूं किसी और वीडियो में किसी और इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। आप देखते रहिए Property Samadhaan.